कोई graduate है, कोई doctor है, कोई engineer है, तो कोई teacher ये देश के युवा हैं जो इस वक्त राम भक्ती में डूबे हुए हैं, क्योंकि अयोध्या में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, ऐसे में ये तस्वीर अलग ही रंग पेश कर रही है, ये तस्वीर मद्य प्रदेश के भुपाल की है, जहां प्रदेश के गौरव बाबा, श्रीबटेश्वर, पीर्दन समीती के 111 सदस्यों की टीम अयोध्या के लिए रवाना हो गई, इससे पहले शहर में उनकी प्रस्थान रैली निकाली गई, समीती के अध्यक्ष अर्जुन सोनी की अगवाई में को प्रस्था बाबाता बरण, अम मैं तो यह कहूंगा कि बाहाई और अंतस दोनों राम्मय हो रहे हैं, ऐसे समय में जब हमारा देश आगे बढ़ रहा है, सनातन आगे बढ़ रहा है, यही वो समय है जब हम सब को जागना चाहिए, उठना नहीं, जागना चाहिए दरसल टीम में जहाल मंजीरे, नगाडा, धोल डमरू, खुंगरू बजाने वाले सदस्थे शामिल हैं, जो प्राण प्रतिष्टा के दिन बाइस जन्वरी को प्रस्तुती देंगे, और यह तस्मीरें बता रही हैं कि उस दिन का नजारा कितना भव्वे होगा, जिसको लेक दरसल टीम के सदस्यों की तरफ से कहा गया है, वैसे देखा जाए, स्वय अध्या में होने वाले प्राण प्रतिष्टा उस सब को लेकर चारों और काफी उस्सा है, ऐसे में भुपाल के टीम, दमरू का आयुध्या में प्रस्तुत के लिए चैनित होना, भुपाल के लिए ह अयुध्या में प्रतिष्ट के लिए गौरव की बात है, हमें बहुत गर्व महसूस को रहा है, कि हमारी टीम को अयुध्या जाने के लिए सलेक्ट किया गया, हम अयुध्या जाने के लिए बहुत ही उस साहित हैं आपको बता दें कि अयोध्या जा रही 111 युवा सदस्यों की डमरू टीम भुपाल सहित मद्यप्रदेश में काफी प्रसिद है टीम ने पहले भी शेहर में आयोजित कई कारेक्रवमों में प्रस्तुती दी है और अब आयोध्या में टीम राम लाला के प्राण प्रतिश्दा में शामिल होकर 21 और 22 जन्वरी को पैरो में घुंगुरू बान, जांज मजीरे, ढोल, डमरू की थाप पर मगन होकर नाचते हुए अपनी प्रस्तुती देंगे जिसका नजारा वाकई भव्वे होका